नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि बिहार में 15 जून तक अनलॉक वन लागू था, लेकिन आज नीतीश कुमार ने मीटिंग के बाद यह फैसला किया है कि अनलॉक टू कल से लागू होगा और यह एक सप्ताह के लिए रहेगा। आपको बता दें कि अनलॉक टू के तहत कई सारे प्रतिबंध को हटाया गया है, जिसको हम आपको इस वीडियो में विस्तार से बताएँगे। तो इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएँ। तो चलिए आज की बड़ी खबर, बिहार में 22 जून तक अनलॉक टू सरकारी और गैर सरकारी ऑफिस शाम पाँच बजे तक खुलेंगे, दुकानें और प्रतिष्ठान छह बजे तक, रात्रि कर्फ्यू रात आठ से सुबह पाँच बजे तक। जी हाँ, बिहार में 16 जून से अनलॉक टू की शुरुआत हो गई है। सीएम नीतीश कुमार ने 22 जून तक अनलॉक टू का ऐलान किया है। कुछ रियायतों के साथ अनलॉक टू की घोषणा हुई है। नए नियम के मुताबिक अब सरकारी और गैर सरकारी ऑफिस शाम पाँच बजे तक खुलेंगे। दुकानें और प्रतिष्ठान एक दिन के अंतराल पर शाम छः बजे तक खोलने की इजाज़त दी गई है। वहीं रात्रि कर्फ्यू रात आठ से सुबह पाँच बजे तक रहेगा। अनलॉक टू के नियम के तहत खाद, बीज, कृषि यंत्र, आवश्यक खाद्य सामग्री की दुकानें हर दिन खुलेगी। फल सब्जियों की दुकानें भी हर दिन शाम छः बजे तक खोलने की इजाज़त मिली है। इसके अलावा आपको बता दें कि अनलॉक टू में भी रेल, हवाई सफर के लिए जा सकेंगे। आवश्यक कार्यों में शामिल सेवाओं के कर्मी निजी वाहन से जा सकेंगे। स्वास्थ्य सेवा से जुड़े वाहन चल सकेंगे। आवश्यक सेवा से जुड़े सरकारी वाहन चलेंगे। वैसे वाहन जिन्हें जिला प्रशासन से पास प्राप्त है, इंटर स्टेट यात्रा करने वाले वाहन आ जा सकेंगे। शादी समारोह, अंतिम संस्कार, श्राद्ध में पाबंदी जारी रहेगी, लेकिन शादियों में संख्या को नहीं बढ़ाया गया है। पहले की तरह बारात, जुलूस और डीजे नहीं रहेंगे। तीन दिन पहले नजदीकी थाने को सूचना देनी होगी। अंतिम संस्कार, श्राद्ध में भी संख्या को नहीं बढ़ाया गया है। इसके अलावा सभी स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान, ट्रेनिंग एवं अन्य शैक्षणिक संस्थान बंद रहेंगे। सभी धार्मिक स्थल, सामाजिक, राजनीतिक मनोरंजन, खेल कूद, शैक्षणिक, सांस्कृतिक व धार्मिक आयोजन समारोह पर प्रतिबंध रहेगा। सार्वजनिक स्थलों पर किसी भी प्रकार के सरकारी एवं निजी आयोजन पर रोक रहेगी। रेस्टोरेंट, होटल, ढाबे में से खाने की सामान की होम डिलीवरी, टेक होम की सुविधाएँ रहेगी। आवासीय होटल में रुके गेस्ट के लिए इन रूम डाइनिंग की सुविधा रहेगी। जानकारों का कहना है कि कोरोना वायरस संक्रमण में कमी के बावजूद तीसरी लहर को लेकर सतर्कता की वजह से अभी ज़्यादा छूट नहीं दी जा रही है, लेकिन जैसे जैसे हालात सामान्य होते जाएंगे सरकार समीक्षा के बाद राहत बढ़ाती जाएगी। जानकारों का मानना है कि जून के अंतिम सप्ताह या जुलाई तक अनलॉक में बड़ी राहत मिल सकती है। हो सकता है कि सरकार अगले महीने शिक्षण संस्थानों के साथ सार्वजनिक और सांस्कृतिक आयोजनों को कुछ शर्तों के साथ छूट दे दे। दरअसल आशंका है कि एक बार फिर बड़ी छूट देने से संक्रमण की दर दोबारा बढ़ सकती है, इसीलिए सरकार धीरे धीरे छूट देने की नीति पर चल रही।